आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
क्वेश्चन में बोला गया common tangent to the curve y square equal to two x minus three and x square equal to four y lies parallel to the line ठीक है? तो किस लाइन के पैरेलल लाइज करेगा, ये हमसे पूछा गया। तो बेसिकली हमें कहीं ना कहीं स्लोप निकालना है, ठीक है? तो कॉमन टेंजेंट जो होगा उसका स्लोप हमें बताना होगा। सबसे पहले देखें तो फर्स्ट हमारा इक्वेशन है y square equal to two अगर कॉमन ले लूँ तो x minus three by two लिखा हुआ है। तो बेसिकली ये हमारा किस टाइप का एक इक्वेशन लिखा हुआ है, एक पैराबोला का इक्वेशन लिखा हुआ है। किस टाइप का? तो पैराबोला का इक्वेशन होता है y minus k is equal to यहाँ पे होता है हमारा, ठीक है, x four a times x minus h, ठीक है, y माइनस के का whole square this is equal to this, यानी कि एक पैराबोला का इक्वेशन लिखता है जहाँ पे हमारा वर्टेक्स क्या होता है, h कॉमा के, ठीक है। यहाँ पे वर्टेक्स अपन देखें तो इस पैराबोला का वर्टेक्स क्या हो जाएगा हमारा, तो या ये हो जाएगा three by two comma zero, ठीक है, ये हमारा इससे कंपेयर करें तो अब यहाँ पे फोर ए की जगह पे टू है, ठीक है, तो फोर ए की जगह पे टू दे रखा है, तो ए का वैल्यू क्या है, ए का वैल्यू टू बाई फोर यानी कि हाफ है, ठीक है, तो ए का वैल्यू हाफ पता चल गया फर्स्ट वाले पैराबोला में। सेकंड भी एक पैराबोला है जो x square equal to four y है, ठीक है, x square is equal to four y. अभी फर्स्ट वाला पैराबोला में अपन देखें तो जो हमारा इक्वेशन होता है, ठीक है, इक्वेशन यानी कि टेंजेंट का, वो क्या होता है हमारा, तो y square equal to four a x type का पैराबोला है, ठीक है। तो यहाँ पे तो देखो equation of tangent, equation of tangent, ठीक है, फर्स्ट वाले पैराबोला में अपन बात कर रहे हैं तो इक्वेशन ऑफ टेंजेंट क्या होता है हमारा, तो ये होता है हमारा y माइनस के जब हमारा वर्टेक्स शिफ्ट होता है, ठीक है, is equal to m into x minus h plus a by m. और अगर सिंपलेस्ट फॉर्म में लिखूं, ठीक है, सिंपलेस्ट फॉर्म में अगर लिखूं, मान लो हमारा y square equal to four a x type का पैराबोला होता, तो उस समय इक्वेशन ऑफ टेंजेंट हो जाता y is equal to m x plus a by m, okay, ये आ जाता। अब दूसरा हमारा पैराबोला है x square equal to four y, ये स्टैंडर्ड पैराबोला है जहाँ पे हमारा ए का वैल्यू क्या है, वन है, ठीक है, यहाँ पे ए का वैल्यू वन है क्योंकि फोर ए वाई होता है, स्टैंडर्ड अपन देखें तो x square equal to four a y होता है, ए का वैल्यू क्या आ गया, वन आ गया, ओके। अब ए का वैल्यू वन है तो यहाँ से अपन स्टैंडर्ड इक्वेशन यानी कि स्टैंडर्ड यहाँ पे फॉर्म में अपन इक्वेशन ऑफ टेंजेंट लिखें तो वो क्या हो जाएगा हमारा, तो y is equal to क्या हो जाएगा, m x minus a m square. ये अब यहाँ पे देखें तो a का वैल्यू हमारा क्या है, वन, तो a का वैल्यू यहाँ पे वन पुट कर दो तो ये हो जाएगा माइनस एम स्क्वायर, ठीक है, और यहाँ पे a का वैल्यू हमारा हाफ है, ठीक है, तो यहाँ पे अपन a के जगह पे हाफ रख देंगे और h के जगह पे, k के जगह पे तो जीरो था, h के जगह पे क्या था, तो वर्टेक्स हमारा क्या था, देखो h कॉमा k, तो h हमारा था थ्री बाई टू, ठीक है, तो h हमारा थ्री बाई टू है, क्या हो जाएगा, इसमें अपन पुट कर रहे हैं तो y माइनस जीरो यानी कि y is equal to m x minus m h, तो माइनस एम और h के जगह पे क्या है थ्री बाई टू, ठीक है, और a के जगह पे क्या है हमारा हाफ, तो ये हो जाएगा वन बाई टू एम। तो इसको सॉल्व कर लो, ये हो जाएगा y is equal to, यहाँ से क्या आ जाएगा एम एक्स, ठीक है, और ये बन जाएगा plus one by two m और ये मेरा क्या है minus three m by two, ठीक है। अब देखो अगर मेरा यहाँ पे कॉमन टेंजेंट है तो, तो ये इक्वेशन जो आ रहा हमारा, ठीक है, और ये इक्वेशन, ठीक है, और ये इक्वेशन दोनों के दोनों क्या होने चाहिए, सेम होने चाहिए। अब यहाँ पे अपन देखें तो जो कांस्टेंट है देखो y equal to m x तक तो हमारा सेम है, ठीक है। अब बचा ये टर्म, ठीक है, तो ये टर्म हमारा यानी कि ये जो हमारा टर्म है, ठीक है, ये हमारा माइनस एम स्क्वायर के इक्वल होना पड़ेगा, तभी ये सेम होगा। अब इसको इसके इक्वल करते हैं अपन तो minus m square is equal to यहाँ से क्या आ जाएगा, minus m square equal to one by two m minus three m by two बन जाएगा, ठीक है। अब इसको अपन क्या करते हैं यहाँ से, ये हमारा टू एम यहाँ पे हमारा एलसीएम आ जाएगा तो बचेगा वन माइनस यहाँ पे क्या बन जाएगा हमारा, तो three m square, this is equal to minus m square, ऐसा आ गया। अब क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो तो यहाँ से बन जाएगा माइनस टू, ठीक है, एम क्यूब, ठीक है, ये बन जाएगा, और यहाँ पे है one minus three m square, ठीक है। तो ये टर्म सबको अपन राइट हैंड साइड कर दें तो ये हो जाएगा two m cube minus three m square plus one is equal to zero. तो यहाँ क्लियरली अपन देख सकते हैं कि m is equal to one हमारा एक रूट होने वाला है। क्यों? क्योंकि m का वैल्यू अगर वन रखूंगा तो ये बन जाएगा two minus three plus one, यानी कि three minus three that is zero satisfy कर रहा है, तो m is equal to one हमारा एक रूट है। दूसरा अपन देखें तो m minus वन से इसको अपन डिवाइड करते हैं, ठीक है, इसको क्वाड्रेटिक में बदलने के लिए, तो m minus वन से डिवाइड करें क्या बन जाएगा ये हमारा m minus वन से इसको डिवाइड कर रहे तो टू एम क्यूब यहाँ पे था, ठीक है, तो ये हमारा हो जाएगा टू एम क्यूब, ठीक है, minus three m square plus one, यहाँ पे टू एम क्यूब लाना है तो टू एम स्क्वायर से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये बन जाएगा टू एम क्यूब, ठीक है, और ये मेरा क्या हो जाएगा माइनस टू एम स्क्वायर, ठीक है। तो ये वैल्यू हमारी क्या बन जाएगी यहाँ से, तो ये सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं अपन तो माइनस माइनस प्लस आ गया, ठीक है, ये कैंसिल हो गया, minus three m square plus two m square क्या हो जाएगा यहाँ पे, यहाँ पे हो जाएगा minus m square plus one बचेगा। अब हमें यहाँ पे m square minus m square लाना है, माइनस एम से यहाँ पे मल्टीप्लाई करेंगे क्या बन जाएगा माइनस एम स्क्वायर, और ये माइनस माइनस प्लस एम, ठीक है, कैंसिल कर दो यहाँ पे तो ये हो जाएगा माइनस माइनस प्लस और ये माइनस, ये कैंसिल हो गया तो बन गया ये हमारा वन माइनस एम बन गया, ठीक है। तो वन माइनस एम हमें ये एम माइनस वन दिया हुआ है यहाँ पे, यहाँ पे अपन करेंगे क्या, तो यहाँ पे माइनस वन से मल्टीप्लाई कर देंगे, क्या बन जाएगा ये हमारा वन माइनस एम, सब्ट्रैक्ट कर दो, ये माइनस और ये प्लस, ठीक है, कैंसिल हो गया, जीरो बच गया। तो यानी कि इस वाले बीच वाले को, यानी कि इसको अपन लिख सकते हैं या तो दूसरे फॉर्म में this into this, ठीक है, तो यानी कि m minus one into two m square minus m minus one is equal to zero लिख सकते हैं। अभी ये two m square minus m minus one, ठीक है, इसको अपन सॉल्व कर लें, ठीक है, तो इसको कैसे सॉल्व करेंगे, देखो इसको सॉल्व करते हैं अपन, तो ये हो जाएगा मेरा m माइनस वन, अब ये हो जाएगा मेरा टू एम स्क्वायर को एज इट इज रखा, माइनस एम को ऐसे स्प्लिट करूंगा, इसका सम माइनस एम रहे लेकिन प्रोडक्ट हमारा फर्स्ट और लास्ट के मल्टीप्लिकेशन यानी कि माइनस टू एम स्क्वायर के इक्वल आ जाए, तो इसको मैं minus two m plus m लिख सकता हूँ, ठीक है, और ये माइनस वन आ गया, this is equal to zero. तो यहाँ से वैल्यू क्या मिलेगा हमारा, ये हो जाएगा एम माइनस वन और यहाँ पे हमारा क्या आ जाएगा टू एम, यहाँ पे अपन कॉमन ले सकते हैं, ठीक है, तो दोनों फर्स्ट टू से हमारा टू एम कॉमन आ रहा है, तो ये हो जाएगा टू एम, अंदर क्या बचेगा एम माइनस वन, लास्ट टू से हमारा प्लस वन कॉमन आ गया तो m माइनस वन बच गया, ठीक है? और यहाँ से this is equal to zero अब ये हो गया m माइनस वन और यहाँ पे हमारा क्या आ जाएगा? टू एम प्लस वन और ये हमारा बचा m minus one this is equal to zero. तो यहाँ से वैल्यू क्या आ जाएगा? एक तो m माइनस वन का whole square into two m plus one is equal to zero आ गया। तो एक तो m का वैल्यू वन पॉसिबल है, ठीक है? दूसरा हमारा क्या आ रहा? Two m is equal to minus one यानी कि m is equal to minus half, ठीक है? तो ये दोनों वैल्यू पॉसिबल है हमारे, ओके? तो एक तो ये वैल्यू पॉसिबल है, दूसरा हमारा ये वैल्यू पॉसिबल। तो हमें m का ही वैल्यू ढूंढना था यहाँ पे, ताकि ताकि अपन यहाँ पे पता कर सके कि जो हमारा पैरेलल है किस लाइन के, ठीक है? तो ये हमारा m का वैल्यू बेसिकली पूछा गया था, तो m का वैल्यू हमने यहाँ पे कैलकुलेट कर लिया, हाँ, वन और minus half. So this is the solution. Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।